हेलो दोस्तों, आज का जो हमारा topic है वो है संविधान क्यों और कैसे। इस अध्याय में हम संविधान के बारे में पढ़ेंगे, संविधान के कामों के बारे में पढ़ेंगे, संविधान काम कैसे करता है, किसी देश के लिए संविधान क्यों इतना ज़रूरी होता है, इन सब विषयों पर हम इस अध्याय में चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो हमारा सबसे पहले topic आता है संविधान क्या है। तो देखो, संविधान नियमों कानूनों का एक ऐसा दस्तावेज है जिससे किसी देश को चलाया जाता है। यानी संविधान क्या है? संविधान नियमों कानूनों का एक पूरा का पूरा दस्तावेज बना हुआ है, डॉक्यूमेंट है, जिसके अंदर किसी देश को चलाने के नियमों में लिखे होते हैं और उससे किसी देश को चलाया जाता है, उसे हम संविधान कहते हैं। अब इसी में हमारा अगला topic आता है संविधान के कार्य क्या हैं। यही topic तुम्हारे पेपर में, कक्षा 11th के पेपर में ये पूछा जाता है कि संविधान के कार्य बताओ। कभी दो कार्य पूछता है, कभी चार कार्य पूछता है। तो इस topic को ज़रा ध्यान से सुनना। संविधान के क्या काम होते हैं, संविधान काम करता क्या है। तो संविधान का पहला काम होता है नियमों कानूनों को बनाना। संविधान का पहला जो कार्य है वो ये कार्य है कि वो नियमों कानूनों को बनाता है। क्यों बनाता है नियमों कानूनों को? जिससे किसी देश को चलाया जा सके, क्योंकि अगर नियम कानून नहीं होंगे तो देश नहीं चलेगा। तो संविधान का पहला कार्य होता है नियमों कानूनों को बनाना। अब आता है संविधान का दूसरा काम। संविधान का दूसरा काम है सरकार को शक्ति प्रदान करना। सबसे पहले तो संविधान ये तय करता है कि सरकार बनेगी कैसे, सरकार की संरचना कैसे होगी और सरकार में जो शक्तियां हैं वो कैसी बांटी जाएगी। तो संविधान का दूसरा काम यही होता है कि सरकार में शक्तियों का न्यायपूर्वक बंटवारा करना। अब बात करते हैं भारतीय संविधान की। तो भारतीय संविधान में शक्तियों का बंटवारा इस प्रकार किया गया है जिससे न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधानपालिका तीनों को बराबर शक्तियां दी गई है, जिससे कोई एक दूसरे पे हावी नहीं होता और इनकी संरचना को इस प्रकार बनाया गया है जो ये समान रूप से कार्य करते हैं। संविधान का अगला कार्य और तीसरा कार्य यह होता है कि यह सरकार को दी गई शक्ति को सीमित करे, यानी शक्तियों पर अंकुश लगाना तथा नागरिकों के अधिकार और स्वतंत्रता की रक्षा करना, ये संविधान का काम होता है। इसको आप पॉइंट में भी बांट सकते हो। तथा संविधान का चौथा कार्य और अंतिम कार्य एक अच्छे समाज की स्थापना करना होता है। भविष्य की दृष्टि से अगर एक समाज को देखा जाए तो एक आदर्श शासन की स्थापना करना, संरचना का सरकार की संरचना का अच्छे से निर्माण करना, ये सारे ही संविधान के कार्य होते हैं। अब हमारा अगला topic आता है कि किसी देश के लिए संविधान क्यों इतना महत्वपूर्ण होता है या हमें संविधान की क्यों आवश्यकता है।
तो देखो, जैसे अभी हमने संविधान के कामों में पढ़ा, संविधान नियमों कानूनों का दस्तावेज है जिससे देश को चलाया जाता है। संविधान में नियम वयम लिखे हुए हैं जिससे देश चलता है। तो अगर संविधान ही नहीं होगा तो हम अपने देश को चला कैसे सकते हैं? चाहे हम एक छोटी संस्था ले लें, चाहे हम बड़ी संस्था ले लें, कोई भी संस्था अगर चलती है, आप भी अगर स्कूल में जाते हो, कॉलेज में जाते हो, चाहे घर ही में रहते हो, घर भी एक नियम कानून से चलता है, स्कूल कॉलेज भी नियम कानून से चलते हैं। सेम ऐसे ही देश को भी चलाने के लिए नियमों कानूनों की आवश्यकता पड़ती है। इसलिए हमें संविधान की आवश्यकता है। संविधान के बिना किसी भी देश का अस्तित्व नहीं होता, क्योंकि फिर उसके नियम कानून इसके, और इसमें एक क्वेश्चन ये भी आता है पेपर में कि संविधान किसी देश की पहचान होती है कैसे, तो ये भी उसका उत्तर हो सकता है कि संविधान से ही किसी देश की पहचान होती है, कि संविधान से ही हमें पता चलता है कि उस देश में शासन का तरीका कौन सा है, देश में प्रजातंत्र है, लोकतंत्र है, राजतंत्र है या सैनिक शासन है, कौन सा शासन करने का तरीका है, वहाँ पे कौन सी पद्धति, कौन सी प्रणाली को अपनाया गया है, वहाँ पूंजीवाद को अपनाया गया है, वहाँ पे साम्यवाद को अपनाया गया है। तो एक तरह से देखा जाए तो संविधान किसी देश की पहचान होती है। इसीलिए संविधान का होना किसी भी देश के लिए बहुत ही अनिवार्य होता है, क्योंकि किसी देश की पहचान उसके संविधान से होती है। अब हमारा अगला topic आता है संविधान के प्रभावी होने का कारण, या संविधान, ये तुम्हारे पेपर में क्वेश्चन आता है इलेवेंथ क्लास में कि संविधान को प्रचलन में लाने का तरीका बताओ, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर का कि संविधान, कोई संविधान किस प्रकार प्रचलन, प्रचलन में आता है, या प्रचलन को दूसरी भाषा में बोलते हैं कोई संविधान किस प्रकार लागू होता है। इसी क्वेश्चन को अगर मैं आसान भाषा में समझाऊं तो इसका मतलब है कि कुछ लोग थे जिन्होंने संविधान बनाया और हमने उन संविधान को मान लिया। क्यों हमने उनको उस संविधान को क्यों मान लिया, उस संविधान को लागू होने क्यों दिया? तो यही क्वेश्चन है कि कोई संविधान कैसे किसी देश में लागू हो जाता है, संविधान को प्रचलन में लाने का तरीका क्या है। तो देखो, संविधान को प्रचलन में लाने के दो तरीके हैं, एक है जनमत संग्रह, दूसरा है राष्ट्रीय व्यापक सहमति। जनमत संग्रह और राष्ट्रीय व्यापक सहमति क्या होता है? देखो, पहला तो ये मतलब है कि हमारे भारतीय संविधान को जिन नेताओं ने बनाया उन पे जनता का पूरा विश्वास था, यानी जो हमारे संविधान को बनाए थे, जो भी नेता थे, वो सारे या तो आज़ादी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाए थे और सारे प्रसिद्ध नेता थे जिन पे जनता आंख मूंद के भरोसा करती थी। यही कारण है कि वो संविधान जो है भारतीय संविधान उनके द्वारा बनाया गया था और उसको लागू कराने में कोई भी दिक्कत नहीं आई। दूसरा जो तरीका होता है वो होता है जनमत संग्रह। जनमत संग्रह से जैसे हम पता चल गया होगा नामी से जनमत, जन यानी जनता, मत यानी उनके विचार। तो जनमत संग्रह यानी जनमत संग्रह में लोगों को इकट्ठा किया जाता है, उनसे उनके विचार पूछे जाते हैं और फिर संविधान को बना के और उस संविधान को लागू करा जाता है, जिस कारण संविधान निर्माण में जनता की भागीदारी हो जाती है और उसको लागू करने में आसानी होती है। तो ये दो तरीके थे जिससे कोई संविधान प्रचलन में या लागू हो जाता है, पहला राष्ट्रीय व्यापक सहमति तथा दूसरा जनमत संग्रह। तो अब हमारा अगला topic आता है उद्देश्य प्रस्ताव के बारे में। उद्देश्य प्रस्ताव क्या है, इसको किसने प्रस्तुत किया, इसके मुख्य बिंदु क्या हैं, ये क्वेश्चन भी पेपर के लिहाजे से बहुत इंपॉर्टेंट है और ये छः मार्क्स का क्वेश्चन आता है कि उद्देश्य प्रस्ताव क्या है, इसको किसने प्रस्तुत किया, इसके मुख्य बिंदुओं का उल्लेख करो। तो देखो, अब बात करते हैं उद्देश्य प्रस्ताव की। पहली बात तो देखो, तेरह दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसको संविधान सभा में प्रस्तुत किया था। इसके जो मुख्य बिंदु हैं वो कुछ इस प्रकार है। मुख्य बिंदु मीन्स ये जो उद्देश्य प्रस्ताव था उसके अंदर कुछ बातें लिखी गई थी, वही इसके बिंदु कहलाते हैं। वही पेपर में पूछता है उद्देश्य प्रस्ताव क्या है, इसके मुख्य बिंदु बताओ, मतलब उद्देश्य प्रस्ताव में कौन-कौन सी बातें लिखी गई थी। तो इसके कुछ बिंदु मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जैसे पहला है, भारत एक गणराज्य होगा। इसकी ये पहले पॉइंट थी कि भारत एक गणराज्य होगा। इसका दूसरा पॉइंट था, भारत एक गणराज्य होगा जिसका मुखिया लोगों द्वारा निर्वाचित होगा। यानी देखो, भारत गणराज्य तो होगा, गणराज्य यानी जनता का राज्य, और जिसका मुखिया लोगों द्वारा निर्वाचित होगा, मतलब जिसके मुखिया को, जिसके नेता को, जिसके राजा को लोग खुद चुनेंगे। इसके दो पॉइंट थे। तीसरे पॉइंट में इन्होंने समानता की बात करी थी कि भारत में सबको जो समानता के प्रकार है वो सारे प्रकार की समानता मिलेगी। चौथा जो पॉइंट था वो स्वतंत्रता के बारे में था। पांचवा पॉइंट था जो वो सामाजिक न्याय के बारे में था। और छठा पॉइंट था वो बंधुत्व, बंधुत्व तथा आ, समानता के ऊपर था कि जाति, जो जातिगत समानता है और बंधुत्व है, भाईचारा है, ये बना के रखेंगे। ये सारे इसके पॉइंट थे उद्देश्य प्रस्ताव के। तो अब हमारा अगला टॉपिक आता है भारतीय संविधान सभा के गठन के बारे में तथा भारतीय संविधान को बनाया कैसे गया इसके बारे में। देखो, जहाँ तक भारतीय संविधान को बनाने का सवाल है तो जब भारत के संविधान का निर्माण हो रहा था तब संविधान सभा के कुल सदस्य 389 थे, होने थे। ठीक है, याद रखना इस बात को कि संविधान सभा का जब निर्माण हो रहा था तब उसके सदस्य कुल 389 होने थे, लेकिन इनमें से 296 सीटें यानी दो सौ छियानवे सीटें ब्रिटिश भारत और तिरानवे सीटें देसी रियासतों को बांट दी गई थी, यानी जो उस समय रजवाड़े हुआ करते थे उनको बांट दी गई थी। ब्रिटिश भारत को, जो ब्रिटिश भारत था उस समय जब भारत पे अंग्रेज़ों का राज था, उस समय 296 यानी दो सौ छियानवे सीटें ही इनको, इन सदस्यों का चयन हुआ था, जिसमें 11 गवर्नर प्रांत और 4 का चयन मुख्य आयुक्तों के प्रांतों से किया जाना था। बंटवारे के बाद कुल सदस्य 389 यानी तीन सौ नवासी में से भारत में केवल और केवल दो सौ निन्यानवे ही रह गए थे, जिनमें से दो सौ छियानवे चुने हुए थे, वहीं 70 मनोनीत सदस्य थे, जिनमें कुल महिला सदस्यों की संख्या 15 थी, अनुसूचित जाति 26, अनुसूचित जनजाति 33 सदस्य थे।
अब बात करते हैं हमारे लास्ट topic की, और इसी के साथ हमारा चैप्टर समाप्त भी हो जाएगा। और ये इस topic का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पेपर में आता है। पेपर में क्वेश्चन पूछता है, भारतीय संविधान उधार का संविधान है कैसे, या भारतीय संविधान को बनाते समय अलग-अलग देशों से प्रावधान लिए गए थे, आप ये कैसे बोल सकते हो। तो चलो इसको पहले क्वेश्चन को समझते हैं, फिर इसका आंसर देखेंगे। देखो क्वेश्चन बोल रहा है कि जब भारत का जो संविधान है उसमें जो कानून है वो कानून खुद नहीं बनाया गया है तथा दूसरे देशों से लिया गया है, ऐसा क्यों कहा गया है, क्या ये कथन सही है? तो देखते हैं। देखो जब भारतीय संविधान बन रहा था तो भारत के संविधान को सबसे बड़ा संविधान, विशाल संविधान कहा जाता है, क्योंकि जो भारत के संविधान निर्माता थे वो बड़े दूरदर्शी थे। उन्होंने हर देशों से, हर देशों के संविधानों का अध्ययन किया और उनमें से जो जो अच्छी अच्छी बातें थे उनको हमारे संविधान में ऐड कर दिया, जोड़ दिया। इसलिए हमारा संविधान एक इतना विशाल और एक इतना अच्छा संविधान है। तो इसीलिए जब क्वेश्चन पूछता है तो बोलता है भारतीय संविधान उधार का संविधान है या अन्य देशों से इसमें विभिन्न प्रावधान लिए गए हैं। तो अब हम किन किन देशों से कौन कौन से प्रावधान, मीन्स होता है कानून, हम किन किन देशों से कौन कौन सा कानून लिए हैं, चलो इसको देखते हैं। सबसे पहले आता है अमेरिका का संविधान। हमने अमेरिका के संविधान से मौलिक अधिकार, न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्ति तथा अन्य न्यायपालिका की स्वतंत्रता ली है। इसके बाद आता है आयरलैंड का संविधान। आयरलैंड से हमने राज्य के नीति निषेध तत्व जो है वो लिया है। और सही कनाडा के संविधान से भी हमने बहुत कुछ लिया है, जैसे अवशेष शक्तियाँ, अर्धसंघात्मक शासन, और फ्रांस से हमने समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व तथा ब्रिटेन से हमने कानून निर्माण की प्रक्रिया, सरकार का गठन का स्वरूप, ये सारे चीज़ हमने लिया है। तो इन सभी से मिलके हमारा संविधान बना। हमने हर छोटे-छोटे देशों से, चाहे कोई भी देश हो, हमने हर देशों से जिनके संविधान में जो भी बातें हमारे हाँ अच्छी थी उनको उठा के हमारे संविधान में ऐड कर दिया और इसी तरह हमारा इतना विशाल और इतना सुंदर संविधान बना। तो दोस्तों इसी के साथ आज का हमारा ये चैप्टर ख़त्म होता है। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना ना भूलें।